मुकतार अंसारी की मौत के बाद बांदा जेल में कैदियों में हरकंप क्यों मचा हुआ है क्यों बांदा जेल की कैदी खाना खाने से डर रही है क्यों वो रोटी को सिर्फ टमाटर में नमक लगा कर खा रही है ये इस वक्त सबसे बड़ा सवाल है आपको बताएं कि कैदी एक दूसरे से बात नहीं कर रही है जादा हस नहीं रही है बोल नहीं रही है यहां तक कि वहाँ पर जेल की सुरक्षा तो बढ़ा दी गई है पुलिस सुभा और शाम दोनों समय फ्लाग मार्च कर रही है मुक्तार अंसारी गांग्स्टर जिसकी मौत होती है और हार अटाइक उसको आता है हिर्दे गती उसकी रुख जाती है जिस वजह से उसकी मौत होती है लेकिसे मुक्तार अंसारी के परिवार ने आरोप लगाया कि उसको धीमा जहर दिया गया मुक्तार को जेल में जहर दिया गया धीरे धीरे उसकी तब्यद बिगरती चले गए और आखिरकार उसकी मौत हो गए ये परिवार वालों ने सवाल खड़े कि और हमने देखा कि जब मुक्तार अंसारी की मौत होती है उसके बाद जेल अधिक्षक को जान से माने की धंकी मिलती है पंदरा सेकेंड का वो ऑडियो भी वाइरल होता है और शुरुवाती जाच में ये बात सामने आती है कि वो कॉल उत्रा खंड से आया था अब आप ये समझे कि सुरक्षा तो वहाँ पर पुखता है मुक्तार अंसारी के जो परिवार के लोग हैं वो धीमा जहर दिये जाने की बात तो कर रहे थे लेकिन पुलिस द्वारा इस बात का खंडन किया गया जो अस्पताल प्रशासन है मेडिकल रिपोर्ट भी जारी की गई क्योंकि आपको बताएं कि मुक्तार अंसारी जो की गांग्स्टर था फिर नेता बना और वो धाई साल से बांदा जेल में बन था इससे पहले वो पंजाब की रोपर जेल में था जहां पर फिर भी वो अपनी गतिवीधियों को अंजाम देता था लेकिन जबसे वो बा और दूसरा पहलो भी यह होता है ना गैंक्स्टरों का कि जब वो यह सब करते हैं तो फिर अपने लाके में मसीहा बन जाते हैं कुछ काम कर देते हैं गरीबों की मदद कर देते हैं ताकि वो अपने काले कारणामों को चुपा पाई लेकिन अब आप यह समझें कि बांदा वो डॉक्तरों के पास गयाा कि यानि कि उसको हेल्थ इशूस पहले से थे उसको हेल्थ इशूस धाई साल पहले भी थे जब वो पंजाब की रोपर जेल में बन था सिर्फ उत्तरपर देश कि बांदा जेल में ही नहीं लेकिन अब सवाल यह खड़ा होता है कि जो कैदी बांदा जेल में इस वक्त हैं वो डरे हुए क्यों है वो जेल का खाना खाने से डर क्यों रहे हैं वो जेल में सबजी और डाल क्यों नहीं खा रहे हैं ये इस वक्त बड़ा सवाल है कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं जेल का खाना कब तक नहीं जो सांपल्स होते हैं बोल ये जाते हैं नमूनों की जांच होती है और मुक्तार अंसारी जो उसकी बैरक थी वो काफी सुरक्षा कड़े सुरक्षा घेरे में था हर वक्त CCTV कामरे से निगरानी होती थी उसकी हर गतिवीधी पर नजर रखी जाती थी और उसकी मौत हाट अटेक पड़ेगी जितने दिन रहना है आपको यह देखना होगा लेकिए